सब्सक्राइब नाव और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिस अन अपडेट हेलो स्टुडेंट्स मैं नेम इस रवीन्द दहिया और इम फ्रम सिवा काउंसलर्स एंड यू आर वोग शेख चुके हैं आज इसी सीक्वेंस की यह थर्ड वीडियो में हम सीखेंगे कि कुछ अधर वर्ड्स भी होते हैं उनको किन वर्ड्स के अंदर हम लोग चेंज करते हैं इस वी आर चेंजींग आवर डारेक्ट इंटू इंडारेक्ट तो अधर वर्डस मेरा मतलब यहां पर हैं संटैंस के अंदर प्रोनाव और टैंस के अलावा कुछ ऐसे वर्ड्स बच जाते हैं जो की नियर्नेस शो करते हैं किसी भी इंसीडैंट की नियर्नेस स्चिए बात कर से पहला है नाव नाव को हम लोग चैंज करते है ले कि अंदर उसके बाद इस तर्डेक कौ मोख करेंगे बैट के अंदर, ऑ्सकी řे yesterday को हम लोग change करेंगे Bulgaria last word is changing the previous the previous word, last month को the previous month last day the previous day last year the previous year मीज्ट के लास्ट वर्ड पे फोकूस करना है लास्ट वर्ड को लोग change करेंगे the previous word वर्ड के ょकाँ के आगे मांथ है year है week है क्यी है वो सब as it is रहेगा उसके करेंगे दिली के अंदर नेर आफ्टर को नोगी करेंगे sincer कि यह सब तो छंज लेते कि किस तरीके से हम लोग करेंगे तो सुदेंट्स यह इस सीक्वेंस की थर्ड वीडियो है और जहां तक रूल्स की बात है हमने तो यह तीन रूल्स किया है यह वह रूल से हैं जो हर तरह के संटैंसा में इंप्लिमेंट होंगे अगर आप direct से indirect में जा रहे हैं तो कुछ specific rules भी होते हैं जो according to sentence change होते रहते हैं उनकी videos इसके बाद आनी start हो जाएंगी यह वो rules थे चाहे आप interrogative sentence कर रहे हैं चाहे आप assertive sentence कर रहे हैं चाहे आप optative कर रहे हैं imperative कर रहे हैं सभी में यह rules implement होंगे यह basic common rules थे जो कि आपको आने ही चाहिए अगर आप direct indirect या narration का concept शीखना चाहते हैं तो एक sentence अब लोग लिख लेते हैं कि he said to me अगर देशेज़ कि माई पैन इसी संटेस है लेकिन हमने यहां पर इसको यूज़ किया है किस तरिके से इन वर्ट्स को चेंज किया जाता है he told me that इसकों लोगों ने किसमें चेंज करना है that के अंदर this is the actual concept that was his तो स्टुडेंट्स हमने यहां पर तीनो ही चीज़ें देख ली है प्रोनाम भी मैंने करके चेंज के अंदर दिखाया एक बार समझ लीजिए he told me that यहां तका concept clear है उसके बाद this को हमने चेंज किया that में according to the rule how to change other words उसके बाद is MR चेंज होते है वोज वर्ट के अंदर अगर हमारी reported speech का जो tense को हम चेंज कर रहे है उसके बाद हमारे पास जो वर्ड आया वह एक प्रोनाउन था first person था according to the subject of this segment subject हमारे पास ही था तो माई जो है वो possessive case है इसी तरीके से ही का possessive case हमने यहां पर his बनाया और पहन को हमने रखा पहन और इस तरीके से हमारा sentence जो है वो हो गया तो students एक और एक्जांपल हम लोग देख लेते हैं C said comma inverted comma I am not I am not going tomorrow ठीक है I am not going tomorrow inverted comma close so look at this sentence कैसे इस तो लोग चेह करेंगे C said that I first person है according to subject यहां पर C convert C में convert करेंगे इस हमार को change करेंगे वोज वर में लेकिन उससे पहले हम टेंस देख लेंगे कि हमारे रिपोर्टेड स्पीच है रिपोर्टेड वर्प का जो टेंस है वो पास्ट में है जी हां यह पास्ट में है तो इस हमार चेंज इन्टू वोज वर और C के साथ है वोज नॉट गोइंग तू रोगो में किसमे चेंज करना था दनेक्स डे दनेक्स्ट तो इस योवर संटेंज तो इस तरीके से हम लोग कनवर्ट करेंगे अगर आपको यह कॉंसेट समझना है अच्छी तरीके से अब नेक्स्ट वीडियो जो भी होंगी स्टूडेंट्स इस कंसेट के बारे में वो ओगी टाइप्स ओप सेंटेंज के ऊपर तो टाइप्स ओप सेंटेंज अव में करेंगे और वन बाई वन उसको हम पिक करेंगे सबसे पहले हम लोग अगली वीडियो में करेंगे असेर्टिव सेंटैसिस हाव तो चेज असेर्टिव सेंटैसिस फिर्म डारेक्ट टू इंडारेक्ट आपको समझ में आए होगा और वेट किजिए नेक्स्ट वीडियो का क्योंकि यह कॉंसर्ट मैं आपको पहले बताया था के लिए यसेर्थ में इन नाएक यह करना थे कॉद्टैस के लिए आपको अन्टिताइ न्यारेग पी यह पड़ता है ग्रेंट का कर दो लिए Redo